डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए। ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। यह वीडियो है कुंभ राशि या कुंभ लग्न के मासिक राशिफल का, मई 2022 के मंथली राशिफल का। ये एक सामान्य विश्लेषण होता है, इसलिए आप अपनी राशि और लग्न दोनों से ही इसको देख सकते हैं। आपकी लाइफ के प्रमुख एस्पेक्ट्स जैसे कि general predictions, career, finance, study, health, love life, married life, हर चीज़ को इस राशिफल में कवर किया जाता है। और राशिफल के अंत में एक उपाय भी बताया जाता है जिससे आपके लिए ये आने वाला महीना और सुखद रहे। तो शुरुआत करते हैं कुंभ यानी कि एक्वेरियस लग्न या राशि के मंथली राशिफल का जनरल प्रेडिक्शंस के साथ। सबसे पहले लग्न को देखना चाहिए। लग्न में आपके लिए लग्न के स्वामी विद्यमान रहेंगे। 29 अप्रैल को उनका राशि परिवर्तन हो गया होगा। लग्न के स्वामी का लग्न में आना सबसे अच्छी चीज़ होती है, सबसे अच्छा योग होता है, या कहिए सबसे अच्छे योगों में से एक योग होता है। राजयोग तो बनता ही है, साथ ही में एक सस महापुरुष योग बना रहे हैं, ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। करीबन 30 साल बाद आपकी राशि में आए हैं, यानी कि कुंभ राशि में आए हैं, कुंभ लग्न में आए हैं। आए हैं अभी थोड़े समय के लिए, लेकिन अच्छे प्रभाव ज़रूर देंगे। मैं हमेशा बताता हूँ, लग्न के स्वामी, राशि के स्वामी बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, अच्छे प्रभाव ज़रूर देके जाते हैं। मंगल के साथ उनकी युति थोड़ा गुस्सा ज़रूर बढ़ाएगी। 17 तारीख तक मंगल यहाँ पे रहेंगे तो गुस्सा आपका थोड़ा सा ज़्यादा अवश्य रहेगा। कुंडली को देखकर एक चीज़ साफ पता चल रही है कि सूर्य और राहु की युति तीसरे स्थान में आपको बहुत संकल्पित बनाएगी। बहुत दृढ़ रहेंगे, बहुत संकल्पित रहेंगे और बहुत कुछ अच्छा अचीव करना चाहेंगे और अचीव कर भी पाएंगे। ये आपके लिए बहुत अच्छा है। लग्न के स्वामी खुद लग्न में बैठे हैं और उन पे कोई दृष्टि नहीं है, इसीलिए अपना अच्छी तरह से आधिपत्य स्थापित कर पाएंगे। लेकिन जैसा मैंने कहा कि मंगल साथ में रहेंगे 17 तारीख तक, तो वहाँ तक थोड़ा सा अनकंफर्टेबल ज़रूर रहेंगे। उसके बाद आपको बहुत अच्छे परिणाम अवश्य देंगे। लग्न के स्वामी की तीसरी दृष्टि तीसरे भाव पे रहेगी, इसलिए मैंने शुरू में ही कहा कि आप बहुत संकल्पित, बहुत दृढ़ और आपकी विल पावर इस महीने बहुत अच्छी रहने वाली है। कुछ प्रमुख योगों की बात कर लेते हैं।
आपके लिए महीने की शुरुआत में उभयचार योग और दुर्धरा योग बनेगा, बहुत ज़्यादा अच्छा है आपके लिए। जिस तरह से बन रहा है आपके लिए, क्योंकि धन भाव इन्वॉल्व है तो बहुत सारा पैसा आपको मई के महीने में प्राप्त हो सकता है। राजयोग जैसा मैंने बताया कि शनि द्वारा बन रहा है और साथ ही में मंगल द्वारा भी राजयोग बन रहा है, क्योंकि वह केंद्र के स्वामी हैं और एक केंद्र में ही बैठे हैं, ये आपके लिए बहुत अच्छा है। भेरी योग बन रहा है, ये भी बहुत अच्छा होता है क्योंकि इसमें भाग्य स्थान के स्वामी इन्वॉल्व होते हैं, तो भाग्य का भी आपको इस महीने बहुत ज़्यादा साथ मिलने वाला है। नाभस योगा जिसको कहते हैं केदार योगा, वो आपका बन रहा है, तो पर्सनल लाइफ में जो अड़चने आ रही थी, थोड़ा सा यदि आप प्रयास करेंगे तो वो अड़चने दूर हो सकती हैं। एक चीज़ बताऊंगा कि इस महीने थोड़ा डिप्लोमेटिक रहिएगा, थोड़ी कूटनीति का अपने व्यवहार में आप आ, समावेश करेंगे, यानी कि अपने व्यवहार में थोड़ी कूटनीति लाएंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। कई लोगों से आपको अच्छी एडवाइस भी इस महीने मिल सकती है। नई पार्टनरशिप्स स्टार्ट हो सकती हैं, पर्सनल लाइफ हो या प्रोफेशनल लाइफ हो। और साथ ही में अपनी पूरी लाइफ को ग्रो करने का, उसको एक्सपेंड करने का आप काफ़ी विचार करेंगे। अगर करियर की बात करें तो आपका जो दसवां भाव है उसके स्वामी है मंगल और वो लग्न में बैठे हैं, तो जैसा मैंने शुरू में ही कहा एक राजयोग है, तो करियर के लिए भी ये महीना बहुत अच्छा है। कार्यस्थान पर बुध की दृष्टि रहेगी जो वक्री हो जाएंगे, और वक्री के बुध कभी-कभी थोड़ी प्रॉब्लम भी देते हैं, कभी-कभी कुछ अच्छा भी दे जाते हैं, तो उनका आपके दसवें स्थान पर प्रभाव होना बता रहा है कि कुछ अच्छा भी होगा, कुछ नकारात्मक भी होगा। अच्छा ये हो सकता है कि प्रमोशन के चांसेस बन सकते हैं, नकारात्मक ये हो सकता है कि मिसकम्युनिकेशन की प्रॉब्लम आपको बहुत फेस करने को मिलेगी अपने कार्यक्षेत्र पे। लेकिन एक अच्छी चीज़ है कि दसवें घर पर बृहस्पति की दृष्टि है, वो काफ़ी हद तक चीज़ों को संभाल लेंगे। बिजनेस जो लोग करते हैं उनके लिए सातवें घर को भी देखना पड़ता है, और सातवें घर के स्वामी रहेंगे सूर्य महाराज, जो चौदह पंद्रह तारीख तक उच्च के रहेंगे और सातवें स्थान से नवम में रहेंगे, यानी कि बिजनेस में भाग्य का साथ मिलेगा। और लग्न के स्वामी की दृष्टि जो कि सातवें घर पर पड़ रही है, मतलब कि बिजनेस में अचानक से उछाल आपको प्राप्त हो सकता है। यदि ट्रैवल, एविएशन, टूरिज्म, हॉस्पिटैलिटी से जुड़ा कुछ भी बिजनेस करते हैं तो ये महीना काफ़ी लाभकारी आपके लिए हो सकता है। लव लाइफ पे चलते हैं। जो लोग नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में थे उनके लिए महीना पॉजिटिव है। आपकी जो बिगड़ी हुई बात थी बन सकती है, काफ़ी उसके चांसेस हैं। नया रिलेशनशिप स्टार्ट करने की बात करें तो आ, महीने के शुरुआती भाग में चांसेस हैं 10-11 तारीख तक। उसके बाद जब बुध वक्री हो जाएंगे क्योंकि पांचवें स्थान के स्वामी हैं, उसके बाद प्रॉब्लम होगी क्योंकि बनती बनती बात बिगड़ सकती है। तो यदि नया रिलेशनशिप स्टार्ट करना चाहते हैं तो आपको पूरा जोर लगाना है कि वो महीने के शुरुआती भाग में ही हो जाए, अदरवाइज़ प्रॉब्लम आएगी। जो लोग रिलेशनशिप में हैं उनके लिए महीना मिला जुला सा रहेगा। जो महीने का शुरुआती भाग है, यहाँ पे पांचवें स्थान के स्वामी है बुध, उनको देखना पड़ता है। पांचवें स्थान के स्वामी अपने से बारहवें में गए हैं, यानी कि चौथे घर में। इमोशनल रोलर कोस्टर राइड रहेगी, यानी कि इमोशंस बहुत ऊपर नीचे जाएंगे। एक दूसरे को डोमिनेट करने की कोशिश करेंगे, एक दूसरे पर अपना जोर चलाने की कोशिश करेंगे, फिजिकली नहीं कह रहा, इमोशनल तौर पर, और इसके कारण थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। उसके बाद बुध वक्री हो जाएंगे ग्यारह तारीख के आसपास, दस ग्यारह तारीख के आसपास, वहाँ से आपके रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स थोड़ी बहुत आ सकती हैं। यदि एक पक्ष ने थोड़ा will power दिखाया, एक पक्ष ने थोड़ा समझदारी दिखाई, तो फिर भी रिलेशनशिप ढंग से चल जाएगा, वरना जो महीने का बीच का भाग है थोड़ा बहुत प्रॉब्लमेटिक आपके लिए हो सकता है। लेकिन उसके बाद जैसे जैसे समय आगे बढ़ेगा चीज़ें ठीक होंगी। महीने का अंतिम भाग अच्छा रहेगा, वहाँ पे जो भी बात बिगड़ रही थी वो बहुत हद तक ठीक हो सकती है। महीने का अंतिम भाग बहुत अच्छा है, इसका लाभ उठाइएगा। जो लोग शादी की बात आगे बढ़ाना चाहते थे, वो जो कम्युनिकेशन स्टार्ट नहीं हो पा रही थी घर वालों के साथ, महीने के अंतिम भाग में वो कम्युनिकेशन अवश्य आपकी स्टार्ट हो पाएगी। अगर पैसों के संबंध में बात करें तो बृहस्पति और शुक्र दोनों साथ में है धन योग में, इससे अच्छा आपको क्या चाहिए। बहुत अच्छा योग बन रहा है। बृहस्पति आपके लिए लाभ स्थान के स्वामी है और धन भाव के स्वामी है, और धन भाव में बैठे हैं तो एक नेचुरल धन योग बनता है। और शुक्र जो है वो आपके लिए भाग्य स्थान के स्वामी है और साथ ही में चौथे घर के स्वामी है, एक योग कारक हैं। दो सबसे शुभ ग्रह धन भाव में, पैसा आएगा, रुका पैसा आएगा, अचानक से पैसा आएगा, सेविंग्स बढ़ेगी, अर्निंग बढ़ेगी। पैसों के लिए बहुत अच्छा समय है। Consultation based, teaching based, banking, finance से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं, इस महीने बहुत पैसा आएगा। खर्चा कहाँ कहाँ पर होगा? अपने ऊपर खर्चा होगा, अपनी हेल्थ के ऊपर खर्चा होगा, अपने लाइफस्टाइल को इम्प्रूव करने पर खर्चा होगा, गाड़ी पर खर्चा होगा, घर के मरम्मत पर खर्चा होगा और डॉक्यूमेंटेशन पर, डॉक्यूमेंट्स पर इस महीने काफ़ी खर्चा आपका हो सकता है। स्टूडेंट्स की बात करें तो सबसे पहले पांचवें स्थान को देखेंगे। पांचवें स्थान के स्वामी बुध हैं और वो अपने से बारहवें में है, लेकिन मित्र राशि में है, तो ओवरऑल तो समय अच्छा रहेगा। यदि आपका कोई एग्ज़ाम महीने के शुरुआती भाग में पड़ता है तो सब अच्छा रहेगा। दस ग्यारह तारीख के बाद बुध थोड़े बुध वक्री हो जाएंगे, वहाँ थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है।
नेगेटिव नहीं है, लेकिन आपको मेहनत बहुत करनी पड़ेगी। तो महीने का जो बीच का भाग है यहाँ पे मेहनत अच्छी करेंगे तो रिजल्ट अच्छे आएंगे और महीने के अंतिम भाग में भी आपके लिए रिजल्ट काफ़ी अच्छे ही आएंगे। कॉम्पिटिटिव एग्जाम खासकर है क्योंकि मंगल राशि परिवर्तन करके आ जाएंगे आपके दूसरे भाव में, चौथी दृष्टि डालेंगे वहाँ से पाँचवें स्थान पे, जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम के कारक होते हैं, यानी कि मंगल, जब भी कुछ कंपटीशन आता है तो मंगल को देखते हैं, तो मंगल की दृष्टि रहेगी पाँचवें स्थान पर। तो महीने के अंतिम भाग में कोई एग्ज़ाम है तो उसमें आप बहुत अच्छा कर पाएंगे। जो हायर स्टडीज़ करते हैं उनके लिए महीना अच्छा है क्योंकि केतु अभी अभी नवम भाव में आके बैठे हैं, चीज़ों की गहराई तक जा पाएंगे। कुछ करियर अपॉर्चुनिटीज़ भी आपको मिल सकती है, कुछ पार्ट टाइम करियर अपॉर्चुनिटीज़ भी आपको अवश्य प्राप्त होगी। हायर स्टूडेंट्स यानी कि जो हायर स्टडीज़ करते हैं उनके लिए भी ये महीना बहुत अच्छा है। आपको कुछ बहुत नई, बहुत अच्छी नॉलेज प्राप्त हो सकती है, उस चीज़ के लिए आपको तैयार रहना है। हेल्थ की बात कर लेते हैं। देखिए, शनि जो आपके राशि के लग्न के स्वामी हैं, आपके प्रथम स्थान में ही बैठेंगे, ये अच्छा है। लेकिन मंगल जब तक साथ में रहेंगे यानी कि सत्रह तारीख तक, तब तक हेल्थ थोड़ी ऊपर नीचे रहेगी, तब तक हेल्थ का ध्यान देना है। क्या क्या प्रॉब्लम तंग कर सकती है आपको? नसों से संबंधित प्रॉब्लम, हाई बीपी की प्रॉब्लम, साथ ही में आपको सियाटिका की अगर प्रॉब्लम है तो बहुत तकलीफ होगी आपको। और साथ ही में घुटनों से संबंधित प्रॉब्लम, यदि आपको अर्थराइटिस है तो काफ़ी दर्द रहेगा। और हड्डियों से संबंधित कोई प्रॉब्लम इस महीने काफ़ी तंग आपको करने वाली है। आपके लिए उपाय इस महीने का यह रहेगा कि आपको महीने की पहली या दूसरी तारीख को शिव मंदिर में जाकर पहले शिवलिंग का पंचामृत से अभिषेक करना है। उसके बाद थोड़ा सा सरसों का तेल शिवलिंग पर अर्पण करना है। वहाँ पर आपको एक घी का दिया और एक तिल के तेल का दिया शिव जी के सम्मुख बैठकर जलाना है और महामृत्युंजय का 108 बार जाप करना है। 11 बेलपत्र और कुछ ऋतु फल भी आपको शिवलिंग पर अर्पण करने हैं। यही आपके लिए उपाय रहेगा। तो ये था कुंभ लग्न या राशि के लिए आने वाले महीने यानी कि मई का मंथली राशिफल। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।